हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है vivek Mishra trading में। डेस इन्वेस्टर, आपको थंबनेल से पता लग गया होगा कि हम लोग कौन सी Company के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। जी हाँ ट्रेस, हम लोग GTL infrastructure Ltd को ट्रेस डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। फाइनेंसेस को समझेंगे, चार्ट पे बात करेंगे। ट्रेस, इस Company को हम लोगों ने बहुत बहुत बार डिस्कस कर रखा है और इसका अभी मैं जैसे ही यहाँ पे सर्च किया अपने चैनल पे तो यहाँ पे मुझे मिली है इसकी तीन वीडियो, और तीनों वीडियो की खास बात क्या है ट्रेस, अभी मैं आपको दिखाता हूँ। आपको दिखेगा एक रुपये पाँच पैसे पे भी हम लोगों ने डिस्कस कर रखा है, फिर शेयर दो रुपये पे आया, दो रुपये पे हम लोगों ने डिस्कस कर रखा है, फिर शेयर तीन रुपये पे आया तब भी हम लोगों ने इसको डिस्कस किया था ट्रेस। और सब में जो आपको टॉप लाइन दिखेगी वो मैंने ये मेंशन जरूर किया है, रिस्क है तो इश्क है। आपको स्कैम 1992 वाली जो वेब सीरीज़, हाँ वेब सीरीज़ ही थी, उसमें था ये लाइन। और फिर अभी आपको इसमें ट्रेस एक चीज़ समझ में आएगा कि हम लोगों ने इसको डिस्कस किया, रिस्क भी लिया और रिटर्न भी मिला हम लोगों को। ऐसा नहीं था कि रिटर्न नहीं दिया Company ने। और अभी वापस से डिप में आने के बाद दो रुपये के अराउंड ही है, इससे पहले ये और ज़्यादा भाग जाए, मैं कहा कि इसको समझ लेते हैं। अब जो एक रुपये पाँच पैसे से बन के चल रहे हैं उस टाइम पे भी रिस्क था, क्योंकि अभी जब तीन रुपये तक गया था, वापस जब डाउनफॉल हुआ था इसमें तो सत्तर पैसे अस्सी पैसे तक शेयर चला गया था, तो ये वाली चीज़ थी। पर जिन लोगों ने रिस्क लिया उनको रिवॉर्ड भी बहुत बहुत तगड़ा मिला था। मेरे को याद है इस वाली वीडियो से बहुत लोग टेलीग्राम पे वीआईपी मेंबरशिप लिए और उसके बाद पूछे थे सर ये जो रिस्क था ये सच में हम लोगों के बहुत काम आया। तो ये भी चीज़ें रहती हैं ट्रेस, बहुत सारे जो वीआईपी मेंबर्स हैं वो हमारे काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव trade भी करते हैं, रिस्क भी बहुत तगड़ा लेते हैं। जाहिर सी बात है ट्रेस, जिसमें ज़्यादा रिस्क है उसमें रिवॉर्ड भी अच्छा रहता है अगर रैली अच्छी चल जाती है तो ठीक। जहाँ पे रिस्क कम है वो थोड़ा सेफर साइड आ जाता है, ये भी चीज़ रहती है। तो मार्केट का ये तो है ही कि जहाँ पे अभी कंपनियाँ भाग रही हैं उनमें कोई बेच के निकाल ले रहा है तो वो, वो भी काफ़ी एक्टिव है, मतलब एग्रेसिव है, डिसीज़न काफ़ी अच्छे हैं उसके। और जो एक स्लोली स्टडली भी कर रहा है वो भी एक अच्छा है। तो दोनों ही फील्ड का ट्रेस अगर दोनों ही मायने में जो बैलेंस करके चलता है वो ज़्यादा बेटर आ पाता है। मतलब एक तरफ आप डिविडेंट वाले स्टॉक भी देख रहे हैं, ब्लू चिप वाले स्टॉक भी देख रहे हैं जो कि आपको थोड़ा सेफर साइड रखें, और एक तरफ आप रिस्क भी वाले देख रहे हैं जो फिर ओवरऑल बैलेंस कर देता है और ग्रोथ, ये वाली जो ग्रोथ होती है बहुत अच्छी हो जाती है। वरना जो स्लोली स्टडली करने लग जाते हैं वो स्लोली स्टडली करने के चक्कर में ही पड़े रहते हैं। पर हाँ, अगर आपका अदर्स इनकम का जो स्रोत है वो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है तो एग्रेसिव trade के लिए भी लोग जाते हैं। ये एक जस्ट बात थी मैंने आपको बता दिया। अभी ट्रेस हम लोग डिस्कस करते हैं GTL infrastructure को। Company का आप सभी को पता लग ही गया होगा क्या करती है। जैसे कि ट्रेस जो कंपनियां जैसे आ, अपनी ये एयरटेल जियो हो गई और वोडाफोन आइडिया हो गया, इन लोगों के जो टा, टावर लगते हैं वहाँ पे ये इनका होता है, ये वहाँ पे एनर्जी का ऐसे जो बिजली पहुँचाने का काम हो गया और बाकी जो टावर पे infrastructure बिल्ड करने का हो गया, वो सब ये प्रोवाइड करती है Company, कर, करती है ये Company, ठीक है। अभी इसी को समझेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ट्रेस, क्योंकि क्वार्टर थ्री के नतीजे नज़दीक हैं और सारी कंपनियों के जो बेहतरीन बेहतरीन हैं हम उनके डिस्कस करने वाले हैं, तो ये आपसे मिस ना हो, जरूर से इस चीज़ के लिए सब्सक्राइब करके रखिए और नोटिफिकेशन बेल भी ऑल पे रखिए ताकि जो भी मैं यहाँ पे लेटेस्ट अपडेट पोस्ट करूँ वो आपसे एक भी मिस ना हो। जिन लोगों ने टेलीग्राम पे ऑलरेडी ज्वाइन कर रखा है उनका बहुत बहुत थैंक यू. आप भी ज्वाइन कर सकते हैं और ज्वाइन करने के बाद वीआईपी मेंबरशिप ले सकते हैं यूट्यूब और टेलीग्राम दोनों जगह पे, और वहाँ पे भी अपने डाउट पूछ सकते हैं। मेरे आ, मेरा सुझाव रहेगा कि आप टेलीग्राम की तरफ जाएं, क्योंकि यहाँ पे आ, जो यूट्यूब है वो यूट्यूब पे आपका जो है आप जो भी डाउट पूछते हैं वो सभी के आ, सामने होता है, पब्लिश होता है, पूरा पब्लिक होता है मतलब, और वहाँ पे आप इंडिविजुअल डायरेक्ट मेरे मतलब जो हम लोग हैं उन ऑनर से मतलब आप डायरेक्ट मैसेज में पूछ सकते हैं। चलिए समझते हैं फटाफट Company के बारे में और कैसी परफॉर्म कर रही है। तो ट्रेस दो रुपये चालीस पैसे के अराउंड शेयर trade कर रहा है। थोड़ा बहुत ही मूवमेंट रहा है आज, तो मतलब आज लोगों ने खरीदारी की होगी क्योंकि अपर सर्किट नहीं लगा, तो स्पेशल Specialty Telecommunication आ जाता है इसका। पता नहीं क्यों मेरे से जो स्पेशल वर्ड तो इजीली प्रोनाउंसियस हो जाता है और पर टी वाई <laughs> के साथ मेरा थोड़ा बैठता है। तो अभी हम फरवरी नाइन के इसके जो नेक्स्ट अर्निंग रिजल्ट्स आने हैं उस पर भी हम लोगों के ध्यान रहेगा। अर्निंग पर शेयर की बात करें टेस्ट तो इसका नेगेटिव में चल रहा है 1.05 का, तो थोड़ा ये यहाँ पे थोड़ा ढीला दिखता है। मार्केट कैपिटल इसकी 30.038 बिलियन की आ जाती है, तो मतलब अच्छी मार्केट कैपिटल एक तरीके से कह सकते हैं क्योंकि 1000 क्रॉस कर दिया है करोड़ में, तो वो एक चीज़ है। बाकी इसका देखिए ट्रेस अभी ग्रोथ कर रहा है, अगर ये वापस रैली ये तीन रुपये नब्बे पैसे तक जाता है तो बहुत बड़ी बात हो जाएगी, तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए बाकी अभी हम लोग देखते हैं। इसका डिस्कस करना ज़रूरी था क्योंकि दो तीन महीने हो गए थे कि अभी कैसा परफॉर्म कर रहा है, तो अभी हम इसका फाइनेंसेस चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा ट्रेस कि इसकी मार्केट कैपिटल जो है वो 3053 करोड़ की आ जाती है। अच्छी मार्केट कैपिटल कह लेंगे क्योंकि भले ही शेयर ऐसे कम वैल्यू का है पर एक अच्छी मार्केट कैपिटल है। ऑल टाइम हाई की बात करें ट्रेस तो यह Company एक टाइम पे एक सौ छः रुपये के अराउंड भी trade करती थी। प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो वहाँ पे बारह महीने का परफॉर्मेंस इतना अच्छा नहीं रहा है। सेल ग्रोथ की बात करें तो इस Company की सेल बेहतर हुई है 3.1 परसेंट की और क्यू ऑन क्यू बेसिस पे प्रॉफिट ग्रोथ देखी जाए ट्रेस तो इसका 4.5 सिक्स फाइव का आ जाता है। मतलब नतीजे जो लेटेस्ट वाले क्वार्टर के थे वो थोड़े बेटर आए यहाँ पे थे पिछ, उसके पिछले वाले से। बाकी रिटर्न ऑन एसेट नेगेटिव में है, प्रमोटर्स की होल्डिंग बहुत कम है, फेस वैल्यू Company की टेन आ जाती है। तो शेयर अभी तक एक बार भी स्प्लिट नहीं हुआ है तो इसकी इसलिए फेस वैल्यू जो है वो टेन है। बाकी ट्रेस इसमें थोड़ा रिस्क फैक्टर रहता है, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही समझाया और हर इसकी एक वीडियो में बताता हूँ मैं कि इसमें जो रिस्क फैक्टर है वो काफ़ी हाई है। तो जो लोग रिस्क लेते हैं, जो एग्रेसिव ट्रेडर्स हैं, वही इसमें इन इन टाइप की स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करें। और बाकी इन्वेस्टमेंट की बात करें टेस्ट तो इसमें बहुत ज़्यादा लोगों ने इन्वेस्टमेंट भी कर रखा है। आपको दिखेगा यहाँ पे बहुत सारी अच्छी कंपनियां हैं, उसमें भी ऐसे नंबर नहीं दिखेंगे। इसमें आपको दिखेगा कि लगभग दो लाख से ज़्यादा इसमें इन्वेस्टमेंट है। जीरोधा पे मैंने चेक किया था, वहाँ पे दो लाख तीन लाख से प्लस का नंबर दिखा रहा था। अभी इसके हम चार्ट पे बात कर लेते हैं कि चार्ट पे क्या नज़र आता है और उसके बाद ये वीडियो वहीं पे एंड करेंगे। तो ये देखिए ट्रेस, मैंने आपको जब रिकमेंड किया होगा, एक्सप्लेन किया होगा, सबका है, ये सब ओल्ड पार्ट का है। अभी इसको हम लेटेस्ट पे डिस्कस करते हैं क्योंकि एक रुपये पाँच पैसे का भी टारगेट हिट हो गया है और ओल्ड टाइम पे हम लोगों का सात रुपये का जो टारगेट है वो बहुत लंबे टाइम से लगा पड़ा है। तो वो देखिए कब आता है उसका अभी कुछ कह नहीं सकते। अभी इसी पे हम लोग डिस्कस करते हैं, इसके लेटेस्ट कंडीशंस पे बात करते हैं। तो यहाँ पे हम लोगों को देखने को मिल जाएगा ट्रेस कि इसने आर वन ब्रेक कर दिया है। अब are to जो है, मतलब सेकेंड रेजिस्टेंस है जो, वो दो रुपये पचपन पैसे के पास है, तो कल के लिए हो जाएगा दो रुपये पचपन पैसे वाला टारगेट। फॉलो अप करता है तो कल ही हिट हो जाना चाहिए, लेट्स सी, क्योंकि लगातार दो दिन से आपको दिखेगा ट्रेस की अच्छा वॉल्यूम इसमें जनरेट हुआ है दो दिन में, आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो ये एक थोड़ी बेटर चीज़ है Company के लिए क्योंकि इसमें थोड़ा ग्रोथ दिखेगा। बाकी इसमें बाइंग की बात करें, अगर आपको इसको खरीदना है तो अभी आपको इसमें मौका मिलता है। वही रिस्क वाली बात है, जो एग्रेसिव ट्रेडर्स हैं वही खरीदें। बाकी इसके सपोर्ट की बात करूं ट्रेस तो मैं अभी एक रुपये पैंसठ पैसे पे दिख रही है सपोर्ट, और जो अभी हम लोगों को टारगेट मिल सकता है अगर ये कंटिन्यू, ये जो दो रैली यहाँ पे दिखाया है इसको अगर कंटिन्यू रखता है तो हम लोगों को ये टारगेट जो है ये हम लोगों को इतना तो मिल जाएगा कि हमको पचास परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न मिल जाए, ठीक है अभी भी। तो लेट्स सी क्या होता है। फिलहाल यहाँ पे जो उसके बाद का टारगेट होगा दो रुपये पचपन के पैसे के बाद तीन रुपये पैंतीस पैसे का हम लोग टारगेट लेके चलने वाले हैं, तो होपफुली वो भी हिट होता हुआ दिखाई देगा। तो इस तरीके का ये स्टॉक है, रिस्की है। मैं जो लोग इसमें पूछ रहे थे कि सर इसके बारे में बताइए, काफ़ी अच्छा मूवमेंट करता है, तो मैंने आपको बता दिया है। तो रिस्क फैक्टर काफ़ी हाई है, जो एग्रेसिव ट्रेडर्स हैं वही जाएं। Thanks for watching this video.